अब दोस्तो माइनीमी जराजन सर्मा दोस्तो जैसा कि आप इस स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहां पर एक सीट बना रहे हैं जिसके अंदर कुछ सीरियल नमर्स लिखें हैं कुछ यहां पर एंपलोई नेम हैं और यहां उनके जेंडर और यह उनकी सैलरी है कि लिए सेलरी जो है मतलब टू जो हैं जैसे माली जैके 25000 चरीले जैके अन दोनों सली का सम क्या होगा यह मैं पूलों कि बताई जैसे 27000 चरीले इनका सम्तिया होगा यह टॉप 4 या 5 टैन आब को सम देखना हो अगर वह फाइंड करना हो ता आप कैसे करेंगे तो एक तो सिंपल तर आपको टॉप टू या टॉप थरी निकालना है तो आप इजली इसकल टू लगाएंगे उस सेलरी पर क्लिक करेंगे जैसे 25,000 जो है वह एक सेलरी है 26,000 दूसरी और जो तीसरी सेलरी है वह है 27,000 इस पर क्लिक क्या अब देखिए 27,000 और पचीस यह टॉप थरी सेलरी है इसके जितनी भी सेलरी है वह इन तीनों से कम है 15, 18, 16, 20, 19, 14 जो है इन से कम है यह टॉप थरी सेलरी है एंड एंटर करेंगे तो देखिए यह टॉप थरी सेलरी जो है वह 78,000 रुपे है तीनों तॉप थरी का वह यहाँ पर निकल गया है इसी तरसा का टॉप टूप फाइंड करन तो आप कैसे निकालना है तो अगर आप यहां तो देखें दस लोग है तो आपने इसली फाइंड आउट कर लिया कि टॉप थरी आपने अड़ लिए लेकिन अगर माली जी है अंडर एंप्लोई का डेटा होता उसके अंदर से आपको टॉप थरी फाइंड करना होता बहुत टाइम लगता है इस चीज़ को करने में लेकिन मैं आपको आज एक ऐसा फंक्शन बताने जा रहा हूं जिसके थुरू आप कितनी भी बड़ी डेटा हो उस डेटा के अंदर से टॉप थ्री या टॉप टू सैलरी वह हैं वह इसली फाइंड आउट कर सकते हैं देखें वह आ आज की इस वीडियो में आपको सम प्रोड़क्टी बताऊंगा लेकिन अलग तरीके से हम कैसे करेंगे देखें इस पूरे डेटा के अंदर से यह जो हमरे पास टेबल ए रहे हैं पूरी सीट के अंदर से टॉप थरी फाइंड आउट करना है तो एक तो यह नॉर्मल तरीका जाए है जो मैं आपको पताया है ठीक है जो लेंदी है मैं आपको एक स्मार्ट तरीका वताने हो रहा हूं जिससे अराम से यह गाम हो जाएगा आपको करना यह एक है कि आप अपने कीबोर्ड के अंदर मतलब इस इकल टूट टू टाइप करेंगे और आपको इसका लगाना है समप्रॉडक्ट एंड उसका लगाएंगे टैप से ब्रैक्ट समप्रॉडट लिखने बाद देखिए यहां पर एक आपसन आता आता आपको तो जो सैलिरी है आप कि को सेलेक्ट करने के बाद आपको लगा ना है कि पर कॉमा पर एक हिंट देह सैबर करेगा ने सम्सक्राइगा-णまずक्तली है इसलिए उसको find out करना है इसलिए हमने लार्ज नंबर लिखा है लार्ज का मतलब इन तीन में से वह लार्ज find करेगा लार्ज कितने find करने एक दो या तीन उसको आपको curly bracket के अंदर अपने keyboard में लगाए curly bracket एंड उसके आद आपको type करना है one and simply comma and second comma and third 123 का मतलब क्या हो गया कि इसके अंदर से top three find करने अगर आपको top five find करने आप लगा इसको आगे बढ़ा लेंगे जैसे four comma five ठीक है top ten देखने तो इसी तरह से आप लगाएंगे six comma seven comma eight इस तरीक से ठीक फिलाल मैंने जो हैं यहां पर दस लोगों का ही डेटा बनाया है इसलिए आपको इसमें से top three निकाल के दिखाऊंगा और आप प्रैक्टिस करिए इसको दो जैसे टॉप टू निकालने तो आप दो इसमें से top three निकालना तो आप उससे सबसे डेटा को अप्लाई करना ठीक है यह हो गया 123 लिख लिए हमने इसका मतलब आपको जो है 78000 जो है यहां पर अमाउंट आ गया है जो आपने अपर मैनूली कर गया भी देखा था मने तो यहां पर लार्ज function का यूस से करते हैं अगर आपको इस वीडियो से रिलेट किसी भी टरीके का